Hello viewers, मैं हूँ मुसकान and welcome back to my YouTube channel आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी शीर होड़ मा की रेसिपी बहुत ही easy method में मैं आपके साथ यह रेसिपी शेर करूंगी चलो, रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पपले अगर आपको मेरी वीडियो से अच्छी लगती हैं तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए थैंक यू पैन में हम गी ले लेंगे टू टेबल स्पून कटे हुए बादाम मेंने ले लिये हैं हॉफ कप मेजर्मेंट आप अपने हिसाब से कर सकते हैं ड्राइफ रूट्स का और यहाँ पर ले लेंगे काजू हॉफ कप मेंने लिया है अच्छे से रोस्ट कर लेंगे हम इसे मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट कर लेना है हमें देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं अभी हम इसे निकाल लेंगे उसी खी में हम डालेंगे dry dates ये मैंने one cup लिया है और इस तरह हम vertically cut करेंगे इसे भी golden brown कर लेंगे देखिए इस तरह अभी हम इसे भी बाहर निकाल लेंगे वन टेबल स्पून हम घी ले लेंगे dry coconut को इस तरह grate कर लेंगे one cup मेंने लिया था अच्छे से हम इसे रोस्ट कर लेंगे घी में इसे भी हमें golden brown करना है देखिए बिल्कुल इस तरह golden brown अभी हम इसे बाहर निकाल लेंगे अभी देखिए हम यहाँ पर सारे dry fruits डालेंगे जब हमने fry कर लिया था इसे अच्छे से मिक्स कर रहेंगे और हम इसे फ्रिज में टू मन्स तक इजिली स्टोर कर सकते हैं आप इसे कोई भी स्वीट या हलवे में यूज कर सकते हैं और आप इसे डायरेक्ली शीर खुर्मे म यूज कर सकते हैं मिल्क बॉइल हो रहा है हम 5 मिनिट्स तक इसे ऐसे लो फ्लेम पर कुक करेंगे यहाँ पर मैंने सेवियों को घी में रोस्ट कर लिया था वन कप हम इसमें एड कर लेंगे मिल्क में और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे फ्लेम हम लो पर रख देंगे एलाइची पाउडर ले लेंगे हॉफ टी स्पून मिक्स कर लेंगे यहां पर शुगर मेंने हॉफ कप लिया है आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम्या जाधा कर सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि शुगर अच्छे से डिजॉल्व हो जाए मिल्क में अभी देखिए मिनिट तक हम इसे लो फ्लेम पर कुक करेंगे ऐसे ही कंडेंस में ले लेंगे टू टेबल स्पून इससे बहुत क्रीमी टेक्स्च्चर आता है अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी हम और फ्लेम को ओफ कर लेंगे शीर खुर्मा बनकर रेडी है कर दो कर दो दो